हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में हम दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Language एंड ट्रांसलेशन के बारे में। आ, मुझे एक फाउंडिंग मेंबर का आ, कमेंट आया है कि सूरज जी, आ, जिस तरीके से आप इंग्लिश वीडियो को हिंदी में ट्रांसलेट करके अपने चैनल पर अपलोड करते हैं, जिसे हम सब लोग देखते हैं, समझते हैं, तो क्या इसी तरीके का कोई ऐसा फीचर, कोई ऐसा टूल onpassive की तरफ से हमारे इकोसिस्टम में प्रोवाइड किया जाएगा जिससे कि हम अपने लोकल Language में उसको देख सकें, समझ सकें। तो इसके लिए मैं दो चीज़ें आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स। पहली चीज़ तो ये है कि अगर इकोसिस्टम में कोई इन्फॉर्मेशन आता है, कोई अपडेट आता है onpassive की तरफ से, ऑफिशियल कोई अपडेट आता है, पॉपअप में जो अपना अपडेट सेक्शन है, तो वहाँ पर आप सभी को पता होगा, जिनको नहीं पता है ध्यान दीजिएगा कि उस इंफॉर्मेशन को, उस अपडेट को आप अपने लोकल Language में ट्रांसलेट करके देख सकते हैं, समझ सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि इकोसिस्टम में जो Language है, Language का फीचर हम सभी को प्रोवाइड किया गया है, राइट। तो जब भी आप अपना इकोसिस्टम लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पर सबसे ऊपर राइट साइड में ऊपर आप देखिएगा, किनारे पे आपको सबसे ऊपर आपको Language का ऑप्शन नज़र आएगा। और अगर आपको नज़र नहीं आता है लॉगिन करने के बाद, अगर आपको नज़र नहीं आता है तो जो आपका इकोसिस्टम का डैशबोर्ड है उसको एक बार या फिर दो बार रिफ़्रेश कीजिए। रिफ़्रेश करने से ऑटोमेटिकली वो ऑप्शन आपको सबसे ऊपर राइट साइड में दिखाई देगा। तो उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वहाँ पे जो भी Language है वो सारे आपको वहाँ पे दिखेंगे। उसमें से जो भी आपका लोकल Language है, हिंदी है, मराठी है, बंगाली है, जो भी आपका लोकल Language है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करते ही क्या होगा, इकोसिस्टम का डैशबोर्ड, इकोसिस्टम में जितनी भी सारी चीज़ें हैं, जिस Language को आप सेलेक्ट करोगे उसी Language में वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। मान लीजिए आपका लोकल Language हिंदी है, तो आप Language से आप हिंदी को सिलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करते ही पूरा आपका डैशबोर्ड, पूरा आपका इकोसिस्टम हिंदी Language में चेंज हो जाएगा। चाहे वो आपका अपडेट सेक्शन में कुछ मैसेज आया हो, कुछ अपडेट आया हो onpassive की तरफ से या कुछ भी हो, सब कुछ वो ऑटोमेटिकली उस Language में चेंज हो जाएगा। एंड इसके लिए दूसरा चीज़ ये है कि अपना जो ट्रांसलेशन की बात की गई है यहाँ पे, ट्रांसलेशन का जो क्वेश्चन आया है, तो ओ कनेक्ट के लिए आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो मैं आपको याद दिला दूं, ये फीचर हमें ओ कनेक्ट में ज़रूर मिलेगा फ्रेंड्स। अभी तक हमने इसको यूज़ नहीं किया ओ कनेक्ट में, बट कमिंग डेज में जब अपना ओ कनेक्ट अगेन लाइव होगा तो उस टाइम मुझे पूरी उम्मीद है कि उसमें ट्रांसलेशन, ऑटो ट्रांसलेशन का, ऐसा ने कई बार इसके रिगार्डिंग अपडेट दिया था कि अपने ओ कनेक्ट में ऑटो ट्रांसलेशन का फीचर ऐड किया जाएगा। तो कमिंग डे में जब भी अपना ओ कनेक्ट लाइव होगा तो उस समय ऑटो ट्रांसलेशन का फीचर जो सुविधा है वो उसमें ऐड किया जाएगा। उसके थ्रू क्या होगा, ये आपको सुविधा मिलेगी कि आपका जो भी लोकल Language है उसमें उस चीज़ को आप देख पाएंगे, समझ पाएंगे। मतलब जो स्पीकर होगा ओ कनेक्ट में प्रेजेंटेशन दे रहा होगा तो जो भी बातें कर रहा होगा वो आपको अपने लोकल Language में सुनाई देगा, समझ में आएगा। तो ये चीज़ हमें ओ कनेक्ट में ज़रूर मिलेगा कमिंग डेज में। तो ये दो चीज़ें हैं फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि इस चीज़ को आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और इकोसिस्टम में Language ऑप्शन को अगर कोई यूज़ नहीं करता है तो आप उसको देखिए, चेक कीजिए, और जब भी कोई अपडेट वगैरह आए, जो भी आपका लोकल Language है तो उसमें ट्रांसलेट करके उसको ज़रूर पढ़ा कीजिए फ्रेंड्स, राइट। इसके अलावा लास्ट में एक पॉइंट मैं यहाँ पर टच करना चाहूँगा सजेशंस के बारे में। काफ़ी फाउंडिंग मेंबर्स हैं जो मुझे लगातार सजेशन देते रहते हैं, कुछ उनके कमेंट्स आते हैं आ, कि इस प्रकार अगर ये प्रॉब्लम है तो इसका ये सोल्यूशन हो सकता है। जैसे कि आ, जब भी इकोसिस्टम के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आता है, कोई क्वेश्चन होता है, तो उसका जो भी सोल्यूशन होता है वो मैं आप सभी को प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि उसका सोल्यूशन केवल मेरे पास ही हो, ये सोल्यूशन आप में से किसी के पास भी हो सकता है। तो जब भी इकोसिस्टम के रिगार्डिंग या फिर आने वाले टाइम में हमारे जो प्रोडक्ट्स लाइव होंगे उनके रिगार्डिंग जब भी कभी भी आपको कोई एरर दिखाई दे या फिर कोई प्रॉब्लम आपको नज़र आए जिसका सोल्यूशन आपके पास हो, तो वो सोल्यूशन आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आप मुझे वीडियो में कमेंट के थ्रू शेयर कर सकते हैं, आप फेसबुक मैसेंजर पर मुझे बता सकते हैं, आप मुझे मेल कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। जिस भी तरीके से आप मुझे भेजना चाहें आप मुझे भेज सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। क्योंकि आपके जो सजेशंस होते हैं वो मैं देखता हूँ, उसको अच्छे से समझता हूँ। आपके जो कमेंट होते हैं वीडियो में उसको भी मैं देखता हूँ, हर एक कमेंट को मैं देखता हूँ। और अगर किसी का कोई क्वेश्चन रहता है, कोई प्रॉब्लम रहता है, तो उसका मैं आंसर भी देता हूँ, जवाब भी देता हूँ। तो इस प्रकार मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कभी भी अगर आपकी तरफ से किसी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग कोई सोल्यूशन हो आपके पास, तो वो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर कोई सजेशन हो आपकी तरफ से हमारे लिए, तो वो भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हर एक सोल्यूशन, हर एक सजेशन हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके बारे में मुझे आपसे बातें करनी थी। उम्मीद है कि सभी पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगा होगा।